हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टो अबर चैनल नीट लारवल्स बच्चों, आज की सेशन में मैं डिसकस करने वाला हूँ ट्रिक टू लर्न दी जियोलोजिकल टाइम स्केल तो चलिए शुरू करते हैं बेटा आवलुशन के अदर आपने जियोलोजिकल टाइम स्केल की टेबल तो जरूर देखे होगी तो चलिए उसको याद करने के ट्रिक को ज़रा हम समझते हैं देखो जो टाइम स्केल होता है उसको फॉलोविंग इवेंट्स में डिवाइड किया गया है फस्ट होता है हमारा एरा जो सबसे लार्ज टाइम पिरिएड होता है फिर उससे छोटे होते हैं पिरियड और पिरियड के अंदर प्रेजन्ट होती है इपोजिज तो हमारे पास इरा कौन कौन सी present है, सबसे पहली इरा होती है एजोईक, सेकेंड आर्केजोईक, थर्ड प्रोटियोजोईक, फॉर्थ पैलियोजोईक, फिफ्थ मीजोईक and सिक्स्थ सीनोजोईक तो देखो बेटा, जो स्टार्टिंग की रहा है एजोईक, आर्केजोईक, प्रोटियोजोईक, ये तो आपको ऐसाच लर्न करनी पड़ेगी, लेकिन उसके बाद के ट्रिक्स मैं आप लोगों को बताता हूँ तो पैलियोजोईक, मीजोईक, सिनोजोईक के लिए ट्रिक क्या है? पल में सेंटी, भाई किसी को प्यार हो गया और वो पल में क्या हो जाता है? सेंटी हो जाता है, तो पल पैलियोजोईक में मीजोईक and सिनोजोईक और सेंटी, ठीक है? अब देखें, इसके अंदर आते है periods, periods को याद करना बड़ा difficult होता बच्चों, लेकिन उसके लिए amazing trick है, हमारे पांस ज़रा देखें Cambrian, यानि की Cam, Odovision और Salurian, Silu, Devonian दिवानी, Carboniferous, Carbon के per main frame में तो trick क्या बन गई, Cam और Silu, बहिए दो जने हैं ये, दो लड़किया हैं, Cam और Silu, ये दोनों दिवानी हो गई, किसके Carbon के frame में, लड़के का नाम क्या है Carbon, तो Cam और Silu दिवानी हो गई, Carbon के frame में अब देखो, तीन जने हुए ना, Cam, Silu और Carbon, तो ये तीनों Jurassic Park में गए, और किस से गए Creta गाड़ी में, तो तीनों Jurassic Park में ये हमारे पास क्या है, दीज़ादा Periods, अब देखो, Periods के अंदर further present होती है, Ipoches, तो Ipoches को याद करने की trick क्या है, Ipoches हमारे पास होते है, Paleocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Plyocene, Plistocene, Holocene, तो क्या है, Put egg on my plate Please honey, बैइ, क्या को अपनी girlfriend को बोल रहा है, अपनी wife इवेंट्स को जरा हम देखते हैं, इवेंट्स देख लेजए, इनकी कोई trick नहीं है, बैटा, इवेंट्स तो आपको यादी करने पड़ेंगे, लेकिं इनका एक sequence, जरा उस sequence को समझो, Ezoic, इसमें हुआ था chemical evolution, Archezoic, यहाँ पर क्या हुआ था, प्रोकरियोर डोमिनेट हुए थी, यहाँ की invisible life थी इस ताइम पर, Proteos होई, कहाँ पर Proteos होगा का formation हुआ था, Ordovician, Aze of Invertebrate, और origin हुआ था, Jowles Fishes का, जो की first vertebrate थी, तो आप बोल सकते हो, origin of Codates, Silurian के अंदर क्या हो, origin of true fishes, अगर यहाँ पर ही originate करते हैं, तो इस से आगर dominant हो जाएंगे, तो क्या होँआ दैवोनियन में? Fish is dominant, और origin हुआ amphibians का, तो Carboniferous में amphibian dominant कर जाएंगे, amphibian dominant, और original किसका, reptiles का, परमीन के अंदर आगर देखोगे, तो क्या होगा? पहला जिम्नोस परम अपियर हुआ था, प्राइस से के अंदर क्या था, origin of dinosaurs and oviparous mammals, तो अगर dinosaur का origin यहाँ पर हुआ, तो dinosaurs यहाँ पर कर जाते हैं, dominant in Jurassic, और cretaceous में जाके क्या हो जाता है, extension of dinosaur, साथ के साथ cretaceous में होता है, origin of placental mammals and modern birds, ठीक है, और last में प्रिस्टोसीन के लिए आप लोगों प्याद रखना है, इसमें क्या होता है, human appeared होए थे, holocene को बुला जाता है age of man, प्रिस्टोसीन को बुला जाता है ice age, jurassic को बुला जाता है age of dinosaur, जबकि मीजोजोईक जो है, शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थेंक्यू,